अब हम देखेंगे कि इसका यूज यानी फंक्शंस कहाँ कहाँ होता है, किस तरह के कामों के लिए इस्तेमाल होता है। तो प्राइमरली अगर देखें हम तो मुख्यतः दो तरह के कामों के लिए इसका इस्तेमाल होता है। एक होता है कि जब simple present tense इस्तेमाल हुआ हो या इस्तेमाल करना हो तो हमें यह बात ध्यान में रखनी होगी कि वह परमानेंट एक्शन हो, यानी कि जब हमारा कोई परमानेंट एक्शन हो, यानी हमेशा कोई काम होता हो, तो उसके लिए हम सिंपल प्रेजेंट का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यही है, मतलब इकलौता यही है कि हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसका एक्सेप्शन भी है, अपवाद है। यानी कि अपवाद कैसा है कि वो परमानेंट एक्शन नहीं होता है, एक ऐसा काम है जो सबसे पहले टेम्पररी एक्शन। टेम्पररी एक्शन क्या है कि जो अभी हो रहा है, यानी कि रोज नहीं हो रहा, अभी हो रहा है। जैसे कि action that is happening now, उसके लिए action that is happening now, इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। और इसके लिए हम कौन सा इस्तेमाल करते हैं, तो कमेंट्री। कमेंट्री जो है हमारा, कमेंट्री के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, है ना। पूरा लिख ही देता हूँ, कमेंट्री। तो कमेंट्री के लिए हमारा इस्तेमाल होता है, जैसे स्पोर्ट्स की कमेंट्री होती है ना हमारी, क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, हॉकी हो, व्हाटएवर। अगर आपने ध्यान नहीं दिया होगा तो आप ध्यान देना कि वो जो कमेंट्री होती है वो कमेंट्री सिंपल प्रेजेंट में होती है, जबकि एक्शन उस समय हो रहा होता है, घट रहा होता है। यानी कि अगर धोनी छक्का मार रहा है तो नहीं कहेगा कि Dhoni is hitting a six, वो कहेगा Dhoni hits a six, right. तो कमेंट्री के लिए जो है कि स्पोर्ट्स कमेंट्री के लिए, स्पोर्ट्स कमेंट्री के लिए इस्तेमाल होता है। ये एक्सेप्शन है, अपवाद है। अदरवाइज जो मुख्य काम है इसका वो है परमानेंट एक्शन के लिए इस्तेमाल करना या वैसे कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब परमानेंट एक्शन को अगर हम डिवाइड करें कि कौन-कौन से एक्शन हो सकते हैं, तो उसमें हो सकते हैं कौन-कौन से, जैसे रिपीटेड एक्शन, यानी कि बार-बार होने वाला रिपीटेड एक्शन, Repeated action, repeated actions होगा। तो रिपीटेड एक्शन में, अ, जो है कि कई सारे काम होते हैं, जैसे आप, अ, रोज़ पढ़ते हो, रोज़ पानी पीते हो, या ऑरेंज जूस रोज़ आप प-, पीते हो, है ना। तो उस तरह के लिए हम कामों के लिए हम परमानेंट एक्शन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे, अ, हम एग्जांपल अगर लें कि my mother usually, my mother usually go to temple, go to the temple twice a week, twice a week, right, twice a week. यानी कि मेरी माँ जो है कि वीक में दो बार टेंपल जाती है, यानी मंदिर जाती है। अब इससे क्या पता चल रहा है? इससे पता चल रहा है कि वो हर एक वीक में जाती है, तो ये परमानेंट एक्शन हो गया। अब दूसरा हो गया कौन सा? दूसरा हो गया हमारा, अगर देखें तो दूसरा अगर डिवाइड करें इसे तो यूनिवर्सल फैक्ट्स, यूनिवर्सल फैक्ट्स आप जानते ही हो, या things in general, universal fact, जैसे सूरज का सु-, अ, सूरज का, अ, सुबह में निकलना, शाम को डूबना, तो इन सारी बातों के लिए जो है कि हम ये यूनिवर्सल फैक्ट्स हैं। यूनिवर्सल फैक्ट्स क्या कहलाते हैं? जो कभी बदलते नहीं हैं, जो कल भी होते थे आज भी होते हैं और ऐसी उम्मीद होती है कि कल भी होंगे। ऐसे के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे the sun rises in the east या the sun rises in the east, in the east, या फिर the sun gives us heat, heat and light, light, heat and light, right. तो ये यूनिवर्सल फैक्ट्स हो गए। अब इसी से जुड़ा थर्ड हो सकता है साइंटिफिक फैक्ट्स, Scientific fact. Scientific facts तो और भी कभी नहीं बदलते, आप जानते हो। जैसे water boils at water boils at hundred degree Celsius, right. तो ये क्या है, ये कभी भी पानी जो है कितने पे उबलता है, हंड्रेड डिग्री पे। ये यूनिवर्सल फैक्ट्स है, right. Two and two and two makes four. अब ये भी है, दो और दो को जोड़ा जाए तो कितना होगा, फोर। ये कभी भी होगा, पहले भी होता था, आज भी होता है और कभी भी होगा। अब दूसरे इसका और एग्जाम्पल क्या है, ये सारे के सारे कॉमन इन सब में बात यह है कि परमानेंट एक्शन है। वैसे ही अब जो टाइम होता है, शेड्यूल इवेंट्स होता है, यानी टाइम टेबल, शेड्यूल जो होता है यानी टाइम टेबल की बात करें, टाइम टेबल, टाइम टेबल किसी का टाइम टेबल होता है, किसी चीज़ का हो सकता है, स्कूल का टाइम टेबल, यानी आप समझ सकते हो टाइम टेबल में क्या हो सकता है, ट्रेन का टाइम टेबल हो सकता है, है ना, प्लेन का टाइम टेबल होता है, आपके स्कूल का टाइम होता है, कोचिंग का टाइम टेबल होता है, ऑफिस का टाइम टेबल होता है। यानी कि जिस भी किसी चीज़ का जो टाइम टेबल फिक्स हो, शेड्यूल उसका फिक्स हो, कोई पर्टिकुलर टाइम पे वो शुरू होगा। जैसे आपके क्लासेस छः बजे शुरू होते हैं, ग्यारह बजे शुरू होते हैं, स्कूल आठ बजे शुरू होता है। तो जब हम उसे कहना हो तो हम उसे simple present tense में कहते हैं। जैसे द ट्रेन अराइव्स, जैसे एक एग्जांपल ले लें, इसे समझें, the train arrives at eleven A M, यानी कि जो अराइवल टाइम है ट्रेन का कितना है, ग्यारह बजे, यानी डेली उसका टाइम है। हालांकि भारत में ट्रेन कभी टाइमली नहीं आती है, लेकिन जब भी हमें बताना होगा और स्टेशन में पहुंचना होगा तो हमें ग्यारह बजे ही पहुंचना होगा अगर ट्रेन का टाइम ग्यारह बजे है, राइट।
अब ये हो गया हमारा। अब दूसरा क्या होता है, आ, जैसे कुछ और हमें देखते हैं कि कहाँ यूज होता है। और यूज होता है कैसे, जैसे sequence of action in present. अगर जैसे कि आपने कोई पहले काम किया फिर बाद में किया, तो उसके लिए कब करेंगे, सीक्वेंस ऑफ एक्शन जो होता है उसके लिए सीक्वेंस ऑफ एक्शंस जो होते हैं, यानी एक के बाद दूसरा होता है in the present, not past, in the in the present. मेरी राइटिंग अच्छी नहीं है फिर भी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अच्छे से लिखूँ। इन द प्रेजेंट यानी कि प्रेजेंट में कोई एक के बाद दूसरा, दूसरा के बाद तीसरा काम होता है, तो हम उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। उसके लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, फर्स्ट, सेकंड या देन, हम इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल हम देखें, इसके लिए एग्जाम्पल हम लेते हैं, तो एग्जाम्पल जैसे फर्स्ट आई वेकअप, यानी सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, सुबह में उठता हूँ। Then I have a cup of tea, a cup of tea, यानी कि जो सबसे पहले मैं उठता हूँ और उसके बाद मैं क्या करता हूँ, चाय लेता हूँ, एक प्याली चाय पीता हूँ। आप भी पीते होंगे या जनरली हमारे यहाँ क्या होता है, यही होता है, सबसे पहले उठकर चाय ही पीते हैं। तो देखिए यहाँ फर्स्ट यानी सीक्वेंस हो गया कि पहला काम हो गया, फिर उसके बाद क्या काम हो गया, सेकंड काम ये करते हैं। तो ऐसे मामलों में, ऐसी बातों के लिए, ऐसे इंसिडेंट के लिए जब एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा हो प्रेजेंट टाइम में, तो हम इस टेंस का इस्तेमाल करते हैं। और यह भी परमानेंट ही शो करता है, यानी कि रेगुलर एक्शन, यानी हैबिट को आपको शो कर रहा है। Repeated action means habit action हो गया, यानी टाइम टेबल या कुछ भी हो, तो आप देखेंगे कि ये क्या है, परमानेंट एक्शन, ये बदलने वाला नहीं है। इससे पता चल रहा है कि कोई काम रेगुलर वे में हो रहा है। अब नेक्स्ट देखें, अगर इंस्ट्रक्शन देना हो, अगर किसी को कुछ इंस्ट्रक्शन देना हो, हम अगर नेक्स्ट देख लें इंस्ट्रक्शन, यानी कुछ करने के लिए, इंस्ट्रक्शन समझते हैं यहाँ, इंस्ट्रक्शन देना हो तो हम क्या करते हैं, इंस्ट्रक्शन देने के लिए हम इस टेंस का इस्तेमाल करते हैं, राइट। इस टेंस का इस्तेमाल करते हैं इंस्ट्रक्शन देने के लिए।
जैसे ओपन योर माउथ, तो क्या इंस्ट्रक्शन है ये, ओपन योर माउथ। अब इसमें सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट छुपा हुआ है यू। अब ये किस तरह के सेंटेंस में होता है आप जानते हैं, जानते हैं आप इसे इंपरेटिव सेंटेंसेस कहलाते हैं ये, यानी कि इंपरेटिव सेंटेंसेज में इंस्ट्रक्शन के लिए क्या करते हैं, एडवाइस के लिए या इस तरह कामों के लिए ओपन योर माउथ हम, यानी कि एडवाइस देने के लिए या सजेशन देने के लिए हम सिंपल प्रेजेंट का इस्तेमाल करते हैं। कोई भी इंस्ट्रक्शन देना है, जैसे गो देयर, कम here, right. तो इस तरह की चीज़ों के लिए, इस तरह के एक्सीडेंट, इंसिडेंट के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, हम simple present tense. Simple present का नेक्स्ट यूज हम फिक्स्ड अरेंजमेंट के लिए करते हैं। फिक्स्ड अरेंजमेंट क्या होता है, प्री प्लान्ड, कोई भी प्री प्लान्ड एक्शन हो तो उसके लिए हम Simple present tense का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर आपके पिताजी का कल आना तय है, पहले से शेड्यूल है सब कुछ और सब कुछ फिक्स है, कोई भी चांस नहीं है, अ, नहीं आने का, तो हम ऐसी स्थिति में ऐसे एक्सप्रेशन के लिए हम Simple present tense का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि माय फादर अराइव्स टुमारो, यानी मेरे पिता कल आएंगे। हिंदी में तो यह मीनिंग होगा, लेकिन हम इसे फ्यूचर टाइम को व्यक्त करेगा कि आएंगे, लेकिन चूँकि यह फिक्स है, आना उनका फिक्स है, तो इसलिए हम simple present tense में इसे एक्सप्रेस करेंगे, माय फादर अराइव्स टुमारो। नेक्स्ट, जैसे हमारा समर वेकेशन आपको पता है हमारा फिक्स होता है डेट, तो हम कहेंगे our summer vacation starts on twenty fifth June, यानी कि हमारा समर वेकेशन स्टार्ट होता है कब, ट्वेंटी फिफ्थ जून को होगा, यानी कि ये फिक्स है पहले से। तो हम ऐसे एक्सप्रेशन के लिए हम Simple present tense इस्तेमाल करते हैं। यानी हमारा वर्ब क्या होगा, सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट अगर थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है तो फादर क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर, तो वर्ब क्या हो गया, वर्ब प्लस ई एस, यानी वी फाइव इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पर भी थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है तो इसलिए स्टार्ट्स यहाँ पे हमने इस्तेमाल किया है। नेक्स्ट जो हमारा यूज है और लगभग लास्ट कह सकते हैं कि हमारा जो फ्यूचर कंस्ट्रक्शन, यानी कि क्लॉज होते हैं, हम क्लॉज में कई सारे Simple present tense का क्लॉज में इस्तेमाल करते हैं। जब हम व्हेन के साथ कोई हमारा क्लॉज होता है, सबऑर्डिनेट क्लॉज हमारा होता है, when, when हो गया, इफ क्लॉज हमारा हो गया, बिफोर जो है हमारा, यानी बिफोर वाले सबऑर्डिनेट क्लॉज के साथ हम फ्यूचर टाइम को व्यक्त करने के लिए Simple Present tense का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल यहाँ पे है दिया हुआ, आई मीट यू, मैं तुमसे मिलूंगा, बिफोर I leave, यानी निकलने से पहले, जाने से पहले मैं तुमसे मिलूंगा। तो जाने से पहले मैं तुमसे मिलूंगा, माने इससे पहले कि मैं जाऊंगा तुमसे मिलूंगा। तो यहाँ पे बिफोर मैंने कहा था सबऑर्डिनेट क्लॉज के साथ बिफोर I leave, यानी जगह छोड़ने से पहले, कहीं भी हो, ऑफिस में हो, स्कूल में हो, घर में हो, कहीं भी, वो मैं कहता हूँ कि छोड़ने से पहले तुम्हें तुमसे मिल लूँगा। You will give the book to her when she arrives. अब यहाँ पे हमारा मेन क्लॉज है, है ना, और यहाँ पे व्हेन, मैंने अभी कहा था व्हेन क्लॉज सबऑर्डिनेट क्लॉज जो होता है हमारा, उसके साथ हमारा वी फाइव इस्तेमाल होता है, वी फाइव इस्तेमाल होता है। व्हेन शी अराइव्स, यानी कि तुम, अ, तुम इसे बुक, तुम उसे बुक दे देना जब वह आएगी। तो जब वो आएगी फ्यूचर टाइम को बतला रहा है, लेकिन हम इसे सिंपल प्रेजेंट में इस्तेमाल करें क्योंकि यहाँ पे व्हेन क्लॉज है। तो व्हेन, बिफोर, इफ एटसेट्रा जो भी होते हैं, वेनेवर, वॉटेवर, तो इस तरह के साथ हम जनरली सिंपल प्रेजेंट का इस्तेमाल करते हैं अगर फ्यूचर टाइम को बतलाना हो। अब हम देखेंगे कि यूजेज हमारा कंप्लीट हुआ। अब हम देखेंगे formation of negative and interrogative, यानी कि how to form negative and interrogative in simple present tense. ध्यान रखने वाली चीज़ है कि इसमें एक नया ऑक्सिलरी वर्ब इस्तेमाल होता है। एक होता है डू और दूसरा होता है डज, इसमें इस्तेमाल किया जाता है, जो इसे हम लाते हैं खुद से। डू और डज और नेगेटिव बनाना हो तो प्लस नॉट हम इस्तेमाल करते हैं, और सिर्फ इंट्रोगेटिव करना हो तो सिर्फ डू या डज इस्तेमाल करते हैं। कैसे करते हैं इसे एग्जाम्पल में देखेंगे कि हम कैसे, अ, इस्तेमाल करते हैं, बनाते हैं नेगेटिव। हम एक थिंक, थिंक्स लेते हैं, हम थिंक, थिंक वर्ड लेते हैं और इसका हम, इसका हम नेगेटिव क्या होगा, आई थिंक। सपोज हम सिंपल, एकदम सिंपल से पढ़ेंगे, आई थिंक, आई थिंक हमारा हो गया। तो नेगेटिव अगर हम बनाएंगे तो क्या होगा, I don't think, I don't think, I don't think. और इंट्रोगेटिव बनाना हो तो ये तो do I think, do I think, बहुत सिंपल है। और question mark, do I think. तो इंट्रोगेटिव बनाने के लिए आपको पता है कि हम क्या करते हैं, ऑक्सिलरी वर्ब को सबसे पहले लाते हैं, उसके बाद हमारा सब्जेक्ट होता है, उसके बाद वर्ब होता है। और ये हमेशा ध्यान देने वाली बात है कि डू और डज के साथ हमेशा ही क्या होता है, वी वन इस्तेमाल होता है। यानी डू इस्तेमाल हो या डज इस्तेमाल हो किसी सेंटेंस में, तो इसके साथ हमेशा वी वन जो प्रिंसिपल वर्ब होता है, यानी मेन वर्ब, मेन वर्ब जो हमारा होता है वो वी वन होता है हमेशा, इन एवरी कंडीशन, है ना। अब दूस-, अब डज कहाँ इस्तेमाल होगा, तो जैसे अगर हम ही इस्तेमाल करते हैं, ही, तो ही क्या होगा, he doesn't, he doesn't think. और क्वेश्चन अगर बनाना हो तो क्या होगा, does he think and question mark, does he think. तो अब दो हमने देखा आई के साथ डू, लेकिन ही जब सब्जेक्ट होगा तो डज होगा। तो वो हम देख लेते हैं कि इसके साथ कौन सा इस्तेमाल होता है, यानी डू किसके साथ, कैसे सब्जेक्ट के साथ इस्तेमाल होता है। डू जो है अगर सब्जेक्ट आपका आई हो या यू हो या फिर दे या फिर वी या कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट हो, प्लूरल सब्जेक्ट अगर हो तो उसके साथ हम क्या इस्तेमाल करते हैं, डू। लेकिन जब हमारा subject third person singular number हो, और subject third person singular number कौन सा होता है, हमारा होता है ही, she, it और कोई भी सिंगुलर नेम, कोई भी हमारा क्या होता है, सिंगुलर, सिंगुलर कोई भी नेम। जैसे कहना हो राम, Ram thinks. तो एक्स ये पॉजिटिव अफर्मेटिव हो गया, इसका नेगेटिव क्या होगा? Ram doesn't think, Ram doesn't think. और इंट्रोगेटिव डज राम थिंक। तो आपने देखा यहाँ पे डज इस्तेमाल हुआ और यहाँ पे डज इस्तेमाल हुआ, क्योंकि यह थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है। मुझे उम्मीद है कि अभी तक सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। अब जो है हम थोड़ा देख लेते हैं एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, और वो यह है कि डू और डज के साथ हमेशा इस नोट में हम या मैंने पहले ही बता चुका है बता चुका हूँ, बस उसको याद रखना है। डू और डज के साथ, डू हो या डज हो, इसके साथ हमेशा प्रिंसिपल वर्ब, मेन वर्ब जो हमारा होता है हमेशा वी वन होता है। ये हमेशा याद रहना चाहिए, कभी भी we to we three नहीं होगा, हमेशा वी वन होगा। अब उम्मीद है कि आप इसका नेगेटिव और पॉजिटिव बना सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब हम देखेंगे दूसरा स्ट्रक्चर जो कि है subject plus has have plus to plus V one. अब इसमें भी आप देखेंगे हैज़ हैव, तो आपको आश्चर्य होगा कि हैज़ हैव तो प्रेजेंट परफेक्ट के साथ होता है, लेकिन सरप्राइज होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हैव के साथ टू है प्लस वी वन. तो अगर इस तरह के सेंटेंसेज होते हैं, एक्चुअली ये, ये कंडीशनल सेंटेंसेज हैं जो प्रेजेंट सिंपल में लिखे जाते हैं या सिंपल प्रेजेंट में। जैसे हम कह सकते हैं I have to go now, I have to go now, यानी कि मुझे अब जाना है। I have to go now. He has to finish, he has to finish his work. तो ये सेंटेंस भी सिंपल प्रेजेंट टेंस का है। अब आगे बढ़ते हैं तीसरे स्ट्रक्चर की तरफ। ये है subject plus is are am plus noun. तो जनरली हम यह देखते हैं कि is are am present continuous के साथ इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट में भी होता है। फाइनाइट और नॉन फाइनाइट के वीडियो में हमने देखा था जब हमने कैटेगराइज किया था ऑक्सिलरी वर्ब को तो इज़ आर एम ये इज़ वी फाइव में आया था, आपको याद होगा, ये वी फाइव है और ये वी वन में दोनों आए थे, है ना। तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब जैसे नाउन होगा, हाँ, plus is are am plus noun plus pronoun, यानी कि इस एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे ही इज़ अ स्टूडेंट, अब यहाँ पे इज़ हो गया और यहाँ पे ये नाउन हो गया, है ना, या प्रोनाउन हो सकता है या एडजेक्टिव या एडवर्ब कुछ भी हो सकता है यहाँ। दूसरा एग्जाम्पल एक और देखते हैं, जैसे I am a teacher, I am a teacher, ये भी नाउन हो गया। अब हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं आगे। आगे हम देखते हैं number four structure, subject plus is are am plus V three. अब इसे देखें तो ये सिंपल प्रेजेंट का पैसिव का स्ट्रक्चर है, यानी कि अगर आपको स्ट्रक्चर मिले इज़ आर एम के साथ वी थ्री यानी पास्ट पार्टिसिपल, तो आपको समझ जाना चाहिए कि यह simple present tense का सेंटेंस है। जैसे a tiger, a tiger is killed, right. जैसे they are taught by their father, यानी वे लोग अपने पिता के द्वारा पढ़ाए जाते हैं। तो ये हमारा पैसिव का सेंटेंस है, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब के बाद वी थ्री होता है तो वो पैसिव में चला जाता है। अभी आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, subject plus is are am, is are am plus two plus V one. आपको हमेशा याद रखना होगा, इसके पहले भी हमने देखा था टू के बाद वी वन होता है हमेशा। ये हमेशा आपको याद रखना है कि इन्फिनिटी यानी टू के बाद हमेशा जो वर्ब फॉर्म होगा वो हमेशा वी वन होगा, ऑलवेज।
तो subject is are am plus to plus V one हम इसमें देख सकते हैं। जैसे, और ये पहले हम देखने से क्या बतलाता है, ये बतलाता है फ्यूचर टाइम को, ये फ्यूचर टाइम को बतलाता है, लेकिन सिंपल प्रेजेंट में इसे हम एक्सप्रेस करते हैं। जैसे he is to attend the meeting, वह मीटिंग अटेंड करने वाला है। इसे हम ऐसे सेंटेंसेस को जो मीनिंग होते हैं वो होते हैं कि अटेंड करने वाला है। जैसे it is to rain, it is to rain यानी बारिश होने वाली है। नेक्स्ट देखते हैं देयर के साथ इंट्रोडक्टरी, ये क्या है, इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट कहलाता है, यानी इसका कोई भी मीनिंग नहीं होता सेंटेंस में, लेकिन ये सब्जेक्ट के रूप में हम इस्तेमाल करते हैं। There is are am plus not am होगा, बाय मिस्टेक, इज और are plus noun plus other words, है ना। तो जैसे there is a, there is a black cow, black cow, there is my house, there is a, there is my house, वो मेरा घर है। और there is a black cow, एक काली गाय है। तो ये सेंटेंसेस जो अभी तक हम देख रहे थे, अभी तक जितने, वो सारे के सारे सिंपल प्रेजेंट टेंस में हैं। अब एक लास्ट देखते हैं इसका कि इट इज प्लस नाउन या प्रोनाउन। तो जैसे हम, अ, इस तरह के सेंटेंसेस में हम एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे it is my teacher and it is my teacher and parents and parents who have helped me, helped me. It is my teacher and my parents who have helped, uh, sorry, helped me. मतलब मुझे मेरे टीचर और मेरे पेरेंट्स हैं जिन्होंने मेरी मदद की है।
तो इज़ आर एम इज़ के बाद देखिए यहाँ पे नाउन हो गया, हम यहाँ देख सकते हैं माई टीचर, यानी टीचर क्या हो गया, नाउन हो गया यहाँ पे, ये भी नाउन है, है ना। एंड माई पेरेंट्स यहाँ पे missing, my parents who have helped me. तो अभी तक हमने देखा लगभग, आ, लगभग क्या आठ हमने एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर देखा मेन स्ट्रक्चर के अलावा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे कि adverb used in simple present tense, यानी कि किस तरह के एडवर्ब इस्तेमाल होते हैं। हमने इंट्रोडक्शन टेंस के इंट्रोडक्शन वीडियो में हमने बताया था टाइम और टेंस की कि एडवर्ब की भूमिका क्या है, टाइम, यानी कि time of adverb, sorry adverb of time इस्तेमाल होता है। और हर एक टेंस का अपना एक अलग एडवर्ब है, टाइम ऑफ एडवर्ब इस्तेमाल किया जाता है, स्पेशल काइंड ऑफ, यानी वो लगभग फिक्स है। और कुछ एडवर्ब ऑफ टाइम ऐसे हैं जो कॉमन है। तो हम इसमें देखेंगे कि किस तरह के एडवर्ब simple present tense में इस्तेमाल होते हैं। और इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि इस तरह के एडवर्ब जब हम याद रखेंगे तो हम कॉमन एरर भी फाइंड आउट कर सकते हैं कि है कि या नहीं है, है ना। तो simple present tense में आप अक्सर देखेंगे कि उसमें ऑलवेज मिलेगा, नाउ मिलेगा आपको, usually, generally, twice a week, thrice a week, month, year, often, yearly, monthly, weekly, daily, quarterly, every day, every week, every month, each day etcetera. यानी कि इस तरह के आपको एडवर्ब ऑफ टाइम मिलेंगे, यानी फ्रीक्वेंसी दिखाएगी। इससे क्या पता चलता है कि कोई काम परमानेंट हो रहा है, रेगुलर बेसिस पे हो रहा है। ये सारे के सारे जो एडवर्ब ऑफ टाइम है, इन सब में कॉमन चीज़ यह है कि ये सभी रेगुलर एक्टिविटीज़ को बता रहे हैं कि कोई भी काम रेगुलर रेगुलरली होता रहा है। जैसे ईयरली, सालाना, यानी कि कोई काम हर एक साल होता रहा है। जैसे कुछ हम एग्जाम्पल देख लें, जैसे he always comes late, he always comes late, यानी वो हमेशा देर से आता है, right. Twice a week I go to temple twice a week, twice a week. मेरी राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि क्लियर लिख पाऊँ।
तो ट्वाइस ए वीक, हाँ अभी ठीक है, ट्वाइस ए वीक यानी कि मैं मंदिर वीक में दो बार जाता हूँ। ही ऑलवेज कम्स लेट, वो हमेशा देर से आता है, है ना। तो इस तरह के सेंटेंसेज जो है इस Simple Present tense में ये सभी जो अभी मैंने बताया ये सब तरह के एडवर्ब ऑफ टाइम मिलेंगे। इस तरह से हमारा यह वीडियो ख़त्म होता है। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, आपके कंसेप्ट क्लियर हुए होंगे, कुछ नई बातें भी आपको मालूम पड़ी होंगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आपके लिए होमवर्क है कि आप सिंपल प्रेजेंट से रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल कमेंट में डालें, और या फिर कोई और कोई चीज़ ऐसी है जो आपको समझ में ना आई हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं आपको रिप्लाई करूँगा। आपको पसंद आया है वीडियो तो आप इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। Thank you so much.